प्यारे बच्चों नमस्कार। टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के एग्जाम को लेकर, वार्षिक परीक्षा को लेकर एक नया अपडेट अभी सामने आया है। अ, सभी सरकारी स्कूल में यह आदेश प्राप्त हुआ है कि फरवरी में प्री बोर्ड परीक्षा आयोजित होगी। हाँ स्टूडेंट, और इसके पहले जनवरी में एक और रिवीजन टेस्ट कराए जाने की बात चल रही है। तो अभी हो सकता है कि आप लोगों के स्कूल जो प्रॉपर अभी चल रहे हैं उसके बाद जनवरी में आप लोगों को आदेश मिले कि एक और रिवीजन टेस्ट आपका होगा। उसके बाद फरवरी में प्री बोर्ड परीक्षा होगी और साथ में प्रैक्टिकल एग्जाम जो ट्वेल्थ के और टेंथ के होते हैं वो भी फरवरी में आयोजित किए जाएंगे। इसके बाद मार्च लास्ट में या अप्रैल फर्स्ट वीक में आपकी वार्षिक परीक्षाएं होंगी। अभी के आदेश के अनुसार मार्च में ही परीक्षा की तैयारी कराई जा रही है। यदि संभव हुआ तो मार्च के लास्ट में वार्षिक परीक्षा आयोजित कर ली जाएगी। तो अभी न्यू अपडेट यही है कि फरवरी में आपके नए ब्लूप्रिंट के हिसाब से आपकी वार्षिक परीक्षा की तैयारी कराई जाएगी प्री बोर्ड के माध्यम से, और एक और रिवीजन टेस्ट स्टूडेंट्स को तैयारी के लिए करवाया जाएगा अभी जनवरी के महीने में। तो ये सभी स्कूलों को आदेश प्राप्त हो गया। ये भी आदेश दिया गया है सभी शिक्षकों को कि प्रॉपर आप लोग न्यू ब्लूप्रिंट के हिसाब से स्टूडेंट्स को पूरी तैयारी करवाएं और नए ब्लूप्रिंट के बारे में आसानी से स्टूडेंट को जानकारी दें कि किस नंबर के कितने प्रश्न आएंगे और किस टाइप में एग्जाम में करना है। तो ये न्यू अपडेट अभी जारी की गई है सभी स्कूलों में। सामाजिक विज्ञान में या कक्षा बारहवीं में जिनका भूगोल विषय है उनको भी अब जो नक्शा भरने के लिए आएगा वो दस नंबर की बजाय चार नंबर का रहेगा, क्योंकि इस बार जो बड़े नंबर जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है उनको हटा दिया गया है, तो चार नंबर ही आपके सबसे बड़े हैं। तो जो नक्शा आएगा वो केवल चार नंबर का रहेगा। और एक और न्यू अपडेट है स्टूडेंट्स की, जो बारहवीं में पढ़ रहे स्टूडेंट्स है वो अब सीए की परीक्षा अटेंड कर सकते हैं। अभी तक ये रूल था कि ट्वेल्थ होने के बाद ही वो सीए की परीक्षा दे सकते थे जो चार्टेड अकाउंटेंट के लिए इंटरेस्टेड है, बट अब ट्वेल्थ में पढ़ते हुए भी आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं, अटेंड कर सकते हैं। उसके बाद टेंथ वाले स्टूडेंट्स फाउंडेशन कोर्स के लिए जो सीए का होता है उसके लिए टेंथ में रहते हुए भी रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। तो आज की न्यू अपडेट थी स्टूडेंट जो आपके लिए मैं लेकर आया हूँ। ये बड़ी न्यूज़ है कि फरवरी में आपके प्री बोर्ड एग्जाम होंगे और जनवरी में रिवीजन टेस्ट हो सकता है, इसके लिए भी तैयारी चल रही है। और सभी टीचर्स आपको अब न्यू ब्लू प्रिंट के हिसाब से जानकारी भी देंगे कि किस टाइप में पेपर्स आएगा। ये उन लोगों को आदेश आ गया और कोर्स भी टाइम पे सभी को कराना है। तो चैनल पे बने रहने के लिए जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि नए नए अपडेट आप लोगों को टाइम पर मिल सकें। Thank you.